अबारती को प्रणाम करते हूं आप सब केश गुरू मतापता को प्रणाम करता हूं और आप बच्चों को विशेश थोर पर बहुत सारा राट प्यार हो सभी लोगों को सुभा की दावनम के भष सारे Managementивать क्कृल गया और बहुत सारे बच्चें विशेस करना चाते हैं कर दो कर ढ़ी करना चाहते हैं अजकर डॉक्टर्स भी मैनेजमेंट करना चाहते हैं और armpla कर अब मेनेजमेंघमेंट हो गया है बहुत सारी स्ट्रीम्स उसमें नहीं डिवलप हो रही है, लेकिन सभी लोगों को बहुत अच्छा इंसिचूट नहीं मिलता है, मैं आयम वगरा की बात ही नहीं कर रहा है, अच्छे इंसिचूट की बात कर रहा है, बहुत सारे लोगों को अच्छे इंसिचूट नहीं मिलता ह क्यों यही मैं आज आपको बताने वाला हूं आपके हाथ पर ऐसी कुछ रेखाएं भी होती हैं कि आप management करके success हो लोंगे कि नहीं क्योंकि बहुत सारे बच्चे engineering छोड़कर मतलब engineering में master's छोड़कर MBA कर लेते हैं लेकिन उनकी किस्मत में यह है कि अगर वह engineering की ही फीर्ड में काम करते रहें तो ज्यादा success होंगे management management के तो मैं बताओं सबसे पहले important क्या है ठीक यह जानी देखें आपको एक अच्छे विद्याले से management की degree के लिए यह दो रेखाएं होना बहुत जूरी है और यह दो रेखाएं बिलकुल यहां तक एकदम स्पस्ट हो और साथी साथ यहां पर यह कुछ इस प्रकार से रेखाएं यह वाली रेख़ाइन कटी होई नहीं होनी चाहिए यह लेखाइन इस परकार से हैं और साथी साथ बैदे की किस्मत तो हर जगे काम आती ही है अगर यह के आपकी लक लाइन एकडम ठीक है तो यह तैह है कि आपका मैनेज्मेंट होगा अच्छी जगह से होगा लेकिन अब समस्या क्या है दूसरी आप management तो कर लेंगे वह तो कर ली अब as manager आप success लोंगे यह टेक्नोक्रेट के रूप में आप success लोंगे यह जानना वह जरूरी है क्योंकि यदि कुछ रिखा हैं आपके हाथ में हैं तो आपके लिए management बहुत suitable और कुछ रिखा हैं आपके ह आपकी technology की know-how से ही बढ़ेगी management से नहीं बढ़ेगी और उसमें इतना सारा पैसा लगा देना और दो किमती साल लगा देना फिर यह सही नहीं है इसलिए मैं आपको यह भी बताऊंगा कि किन लोगों को technical field में ही रहना चाहिए और किन लोगों को management की field में आना चाहिए तो मैं आपको अब यह बताता हूँ कि वो कौन लोग होते हैं जो technical field में नामराशन करते हैं और वो कौन लोग होते हैं जो management की field से धन कमाते हैं और नामराशन करते हैं क्योंकि इसको लेकर बहुत सारे बच्चेма बहुत confused रहते हैं तो बहुत ध्यान से इस चीज़ को समझने की कोशिश करें, मंभी पापा भी और वच्चे भी लाव होगा आपी को, देखें बहुत गोर से इससे समझने की कोशिश कीजिए, यदि आपके यहां पर उंगली का जो जोड का हिस्सा होता है, वहां पर गात उभी हुई है, इस प ह疑ना है, और उभंए होए हैं और फोड़ सौफ है, साथ इस साथ यह वाली उस लंभी है, आपके इस वाली उंगली का जो पूर होता है, परत्मभी, ये वाली उंगली उस वाइस प्रेजिडेंट जैसी पॉजेशन या आपरेशन हेड जैसी पॉजेशन या प्रोजेक्ट मेनेजर जैसी पॉजेशन पाएंगे प्रोजेक्ट मेनेजर वकर बहुत जल्द बन जाएंगे लेकिन मैं पुना कहता हूँ ये उंगली यहां के लगभग होनी चाहिए और ये वाले हिस्से थोड़े से गोल होने चाहिए तब ये हासिल होगा मान दीजे ये गाठेदार उंगलिया है आपकी और ये हिस्सा पतला है मुलाइम भी नहीं है ये सक्त है तो आप ऐस मेनेजर बहुत सक्सेस्वल नहीं हो पाएंगे सारे जीवन आपको जगड़ा जगड़ा जगड़ छेलना पड़ेगा तो अब ये इंपॉर्टन्ट हो गया भी मैलेजमेंट करना है नहीं करना है क्लियर और ये क्लियर है अगर आप समझ गए हैं तो बिल्कुल बिन्दास का डिसिजन लीजे और अपनी लाइन को चूस कीजे आजकर बहुत अच्छे स्कोप्स हर लाइन में है इसलिए कुछ भी लकीर के फकीर होने की कोशिश मत कीजे अपने पे confidence रखके और चलिए आगे बढ़िए आप definitely सफन होंगे यदि आप अपनी लाइन के master हैं तो और बहुत मेंती हैं तो लेकिन फिर MBA की बात है कि आप MBA किस में करें HR में करें हैं, finance में करें हैं, sales and marketing में करें हैं और अब तो MBA management की और नईने विधाएं भी आ रही हैं देखे, विल्कुल साफ साफ बात है मैं आपको बता देता हूँ अगर आपकी ये वाली जो उगली है, ये लंबी है तो तो तैह है, आप as manager बहुत success हो लोगो समाने बात नहीं कर रहे हैं और इसलिए मैं कहता हूँ, तेरे बच्चे बहुत उच्छा सोचे बड़े खौब देखें, ये लंबी है आप बड़ी है पोजिशन पर पहुँचेंगे और अच्छे manager बनेगे, ये तो तैह हो गया अब दूसरी महत्पोर बात क्या है कि यदि यहां पर आपके बहुत सारी निखाएं है और ये वाला हिस्सा आपका उठा हुआ है ये वाला हिस्सा, ये उठा हुआ है और यहां पर एक line सीधी इससे जाकर मिल जाती है तो साब आप finance की field के master है आप भले ही science के student क्यों ना हो लेकिन जब finance का काम देखने पर आएंगे तो आप बहुत बढ़िया करेंगे तैवाद अरे आप ऐसा क्यों सोचते हैं कि 12th में आपने जो कर लिया बस वही आपके जिन्दगी है मैं आपको एक दो नहीं लाखों ऐसे success तो लोग दिखाऊंगा जिनकी formal education कुस्ट ही लेकिन काम कुछ और की है अरुज में success होकर दिखाया उन्होंने यह तो दिमाग और व्यक्तित के खेल है ना अब तूसरी चीज बहुत दिहान से सुने अगर आपकी यहाँ पर यह लाइन से इस तरीके से यह यह लाइन सपस्ट है यहाँ पर आपको दिखा रहा हूं यहाँ पर यह लाइन सपस्ट है और यहाँ पर यह लाइन सपस्ट है अगर यह दो लाइन साथ के हाथ में है तो HR आपकी फिल्ड है और खुब success होगी आपको HR में तीसरी चीज एक मदद होड़ करता हूं अगर आपकी यह लाइन ऐसे मिल रही है इस तरीके से यह लाइन यह यहाँ भी जा रही है और ऐसे भागे रेखा में मिल रही है तो आप marketing में सामाने नहीं बड़े पद पर पहुँचेंगे और जाने जाएंगे और देश विदेश में घूमेंगे और जम के घूमेंगे तो क्यों confusion हमारी लाइन्स हमको बड़न क्लियर कर रही है कि हमें कहां जाना और कैसे जाना है क्यों confusion आप सिर्फ वही काम कीजिए जो यह लाइन्स बता रही है और देखिये एक तो stress-free रहेंगे क्योंकि confusion में stress कितना हो जाता है confused जो व्यक्ति होता है सोची दिमाग कर दही हो जाता है तो आप एक तो confused नहीं है रस्ता एकड़म स्पस्ट है खुला एक दोड़े चले जाए अपनी जगह पर और हाँ बिंदास दिसिशन लो इन लाइन को देख कर लो आप दिसिशन मैं कहरा हम दो सब अच्छा होगा और आप गुरुमांत्र भै देखें लाइन आपके हाथ में स्पस्ट है तो यह तैह है कि आप बने आज बने कल बने सीओ बने लेकिन यह तो करोड़ों में से एक आथ के तिनी स्पस्ट लाइने होंगी बाकी लोगों को तो अपने रस्ते खोद कर पाट कर बनाने होंगे और उसमें आपकी मेहनत समय पे किया गया कारे अनुसाशन जीवन में बहुत महत पूरे जो भुजर्लों एक दाम अनुसाशन तो रखते थे न वो बुरा नहीं था वो अच्छा था हमारी भले के लिए था हमने लिबर्टी के नाम पर अनुसाशन को जो ताक पर रखा तो उससे हमारा दिमाग भी कमजूर हो रहा समय पर काम ना करपानी की वज़े से हम फ्रस्रेशन में भी जा रहे हैं तो अनुसाशन आप रखिएगा काम जम के कीजेगा मेहनत कमर जी तोड़ मेहनत कीजेगा एक महावरा है कमर तोड़ मेहनत नहीं जी तोड़ मेहनत कीजेगा और ये उपाय कर लीजेगा मैनेश्मेंट में सवलता प्राप्त करने के लिए मिट्टी का खाली बर्तन बदुवार के दिन किसी भी बहते वे पानी में आप प्रौइद कर दे जरूरी नहीं कि ये बड़ा ही बरतन हो ये चोटा भी हो सकता है यदि वहाँ पर नाला भी नहीं है चोटी सी नाली है तो उसमें प्रौइद कर दीजी चोटा सा लेकिन ये खाली होगा दूसरा उपाय आपको क्या करता है बरस पतिवार के दिन लाल मसूर की डाल का डाल जरूर कर दिया कीजिए और ये डाल इतनी अवश्य हो किसी गरीब के घर में एक मुक्त का खाना पक जाए ठीक ये तो उपाय कर लीजे यदि आपको मैथमेटिक्स में बहुत जादा दिक्कत आ रही है या आपको रीजिनिंग में बहुत जादा प्रॉब्लम आ रही है तो तामे के तीन से कहरे रंगे धागे में गले में धानन कर लीजे ये बुदवार को धानन करें तो अच्छा रहेगा करिए और मेहनत पर जुट जाए तो सब ठीक करेंगे यदि आपके रिटेंशन पावर कमजोर है यानि आप समझ नहीं पाते हैं चीजों को या याद नहीं रख पाते हैं क्योंकि आपको 30 सेकिंद्स के अंदर इस मंत्र का जब थोड़ी देर कर लिया कीजे देखें आपके प्रेंड की हालत मेमरी की हालत बेटर होती चली जाएगी जरू सकसेस्वल होते हैं हो सकता है प्रभूने लाइन चूटी दी हो लेकिन आप मेहनत करके और प्रभू की उपासना करके उस लाइन को बड़ा और गाड़ा कर सकते हैं प्रभूने आपको ये चूट दी हुई तो इस चूट का लाब उठाएए चलू राज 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 नशकार